हिंदी की बिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं uphesc assistant professor के बारे में। तो इसके demo class के बारे में मैंने कल एक वीडियो आप सभी को बना के दिया था, आपको उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो वहां आपने इस चीज़ के ऊपर कमेंट किया था कि हिंदी विषय में जब हमें demo class के लिए बुलाया जाएगा तो हम संबोधन कैसे करेंगे वहाँ पे, क्योंकि वहाँ तो बच्चे रहेंगे नहीं, वहाँ तो जो इंटरव्यूअर का पैनल रहेगा, तो वहाँ पे संबोधन जो है उनको किस प्रकार से किया जाए। अब वहाँ पे हम उनको हेलो बच्चों तो नहीं बोल सकते, क्योंकि जो लोग हैं वो हमसे काफ़ी सीनियर हैं वहाँ पे, तो अब उनको अगर हेलो बच्चे कहें तो वो भी अच्छा नहीं लगता, और अगर हम उनको हेलो टीचर कहें तो वो भी नहीं अच्छा लगता, क्योंकि एज अ टीचर हम अभी पढ़ा रहे हैं। तो ऐसे में जब और जब हम हिंदी में पढ़ा रहे हैं, देखिए किसी अन्य विषय में पढ़ा रहे हैं तो आप हेलो एवरीवन कह के अपना बात जो है वो ख़त्म कर सकते हैं। चाहे तो इंग्लिश में भी आप अगर नहीं समझ में आ रहा तो ज़रूरी नहीं कि आप सब कुछ हिंदी में ही बोलें, कुछ शब्द जो है इंग्लिश के भी प्रयोग करने में, जैसे गुड मॉर्निंग क्लास ऐसे करके आप बोल सकते हैं। अगर सुबह का समय है तो गुड मॉर्निंग क्लास, या शाम का है, जिस भी टाइम में आपका इंटरव्यू लिया जाए तो उस समय का आप उस हिसाब से बोलिएगा। तो अगर आप हिंदी में संबोधन करना चाहते हैं तो वहाँ पे आप किस प्रकार से करेंगे, तो आप या तो बोल दें हेलो का क्लास, या फिर आप वहाँ पे दूसरा वर्ड इसकी जगह जो यूज़ कर सकते हैं वो है शुभ प्रभात या फिर सुप्रभात, शुभ शुभ संध्या। तो जो भी समय रहेगा उसके हिसाब से आप ये वर्ड जो है वो यूज़ कर सकते हैं, तो अच्छा रहेगा। जैसे सुप्रभात क्लास ऐसे करके आप उनको विश करिएगा। और इसके बाद आपको बोलना क्या है, आज की कक्षा में आप सभी का जो है स्वागत है। आज हम हिंदी विषय में एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो है वो करने जा रहे हैं। तो इस प्रकार से जो है आपको शुरुआत अपने विषय की करनी है। तो आप क्या कहेंगे, सबसे पहले हेलो क्लास या सुप्रभात, उसके बाद आप अपना विषय शुरू करिएगा कि आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम हिंदी विषय एक महत्वपूर्ण टॉपिक जो है करने जा रहे हैं। इसके बाद क्या करेंगे, आप पिछले वीडियो से उसको पिछले मतलब जो आपका टॉपिक है उससे कनेक्ट करेंगे कि हमने पिछली बार क्या पढ़ा था। वैसे तो आपने नहीं पढ़ाया होगा, लेकिन आप अगर उसको पीछे से कोरिलेट कर देंगे तो वो और अच्छा देखने में लगता है। तो आप वहाँ पे कहेंगे पिछली कक्षा में मैंने आप सभी को डैश के बारे में पढ़ाया था। जैसे कि कल मैंने आप सभी को उदाहरण दिया था गोदान उपन्यास का, तो इसी प्रकार से आप कह सकते हैं कि उसमें मैंने ऐसे बताया था कि आप उनको कहेंगे कि पिछली कक्षा में मैंने आप सभी को प्रेमचंद के बारे में पढ़ाया था और आज की क्लास में हम प्रेमचंद जी के एक बहुत ही महत्वपूर्ण उपन्यास गोदान के बारे में पढ़ेंगे। तो ये जो था आपका इंट्रो हो जाएगा कि किस प्रकार से आप वहाँ पे सबको संबोधन करेंगे और किस प्रकार से जो है अपना विषय का जो है इंट्रोडक्शन देंगे। वहाँ पे विषय की शुरुआत जो है आपको किस प्रकार से करनी है, ये बात जो है महत्वपूर्ण है कि आपको अपने विषय का जो है किस प्रकार से शुरुआत उसकी करनी है। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको इसकी जानकारी हो गई होगी कि आपको किस प्रकार से इसकी शुरुआत करनी है अपने demo class की। फिर भी कोई डाउट रह गया हो किसी के मन में तो आप मुझे कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं, ताकि मैं भी उसका जो है रिप्लाई दे सकूं या फिर वीडियो के माध्यम से आपकी उस समस्या का समाधान कर सकूं। और मेरी बनाई वीडियो अगर आप सभी को अच्छी लगती हो तो चैनल से जुड़े रहिए इसी प्रकार से। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।